Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का Part-13 करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर अभी भी उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी है तो उसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है ritual washing of the body, मतलब धार्मिक स्नान। देखिए हिंदू धर्म में ये मान्यता होती है, हिंदुइज्म में ये एक मान्यता है, बिलीफ है कि अगर आप किसी होली रिवर में, किसी नदी में जाके बात करते हो यानी कि स्नान करते हो तो आपके सभी पाप धुल जाते हैं। तो इसे हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में क्या कह देंगे, ये जानने के लिए हम ऑप्शंस की तरफ आते हैं। ऑप्शन ए इज एग्नोस्टिसिज्म। देखिए एग्नोस्टिसिज्म का मतलब हो जाता है doubtful about the existence of God, मतलब जो ईश्वर के अस्तित्व पर शंका करे उसे बोलते हैं agnosticism. Option B is allegory. Allegory का मतलब हो जाएगा story in which ideas are symbolised as people, मतलब प्रतीक कथा। Option C is ablution and option D is abdication. Abdication का मतलब हो जाएगा टू फॉर्मली गिव अप, मतलब औपचारिक रूप से त्याग देना। यहाँ पे मैंने ऑप्शन सी का मीनिंग आपको नहीं बताया एब्ल्यूजन का, क्योंकि एब्ल्यूजन का मीनिंग हो जाता है धार्मिक स्नान, ritual washing of the body, इसीलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी एब्ल्यूजन। होप आपको ये सभी वर्ड्स क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है that which can not be defeated, मतलब जिसे हराया ना जा सके, जो अजय हो, उसे हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में क्या कह देंगे। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is intercept. Intercept का मतलब हो जाएगा टू चेक और स्टॉप ऑन वे, मतलब रोकना। ऑप्शन बी इज इनविजिबल, मतलब that which can not be seen, अदृश्य। ऑप्शन सी इज इनवल्नरेबल, मतलब सुरक्षित। Option D is invincible. Invincible का मतलब हो जाता है अजय, जिसे हराया ना जा सके, जिसे पराजय ना किया जा सके, that which can not be defeated, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनविंसिबल। होप आपको ये सारे वर्ड्स क्लियर हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है one who travels from place to place, मतलब घुमक्कड़, जो एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहता हो, उसे क्या कहेंगे। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is itinerant. Itinerant का मतलब हो जाता है घुमक्कड़, वेंडरर, जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करता रहता हो, घूमता रहता हो। Option B is maxim. Maxim का मतलब हो जाएगा a short statement of a general truth, मतलब कहावत।
Option C is memento. Memento का मतलब हो जाएगा something kept to remember a place और इवेंट, मतलब कोई निशानी। Option D is meticulous. Meticulous का मतलब हो जाएगा very particular about small details, मतलब निपुण। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए। और ये जो हमारा क्वेश्चन है one who travels from place to place, मतलब जो वेंडरर हो, जो घुमक्कड़ हो, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करता हो, घूमता हो, इसे हम कहेंगे इटिनरेंट। होप आपको सभी चीज़ें क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है वन हु हेट्स मेल, मतलब पुरुष द्रोही, जो कि पुरुषों से, जिसे मेल से नफरत हो, मतलब जिसे मेल्स पसंद ना हो। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is misogamist. Misogamist का मतलब हो जाएगा हेटर ऑफ मैरिज, मतलब जो विवाह से घृणा करता हो उसे बोलते हैं misogamist. Option B is misogynist, मतलब अ हेटर ऑफ वुमेन काइंड, मतलब जो महिलाओं से घृणा करे। ऑप्शन सी इज मिसेंथ्रोप, मतलब अ हेटर ऑफ मैनकाइंड, मानवताद्रोही। And option D is misandrist. Misandrist का मतलब हो जाएगा वन हु हेट्स मेल, मतलब पुरुष द्रोही। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी मिसेंड्रिस्ट। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है one who is recently married, मतलब नवविवाहित, जिसका अभी हाल ही में विवाह हुआ हो, जिसकी अभी हाल ही में शादी हुई हो, उसे क्या कहेंगे? ऑप्शंस की तरफ आते हैं। Option A is neurotic. Neurotic का मतलब हो जाएगा अत्यंत संवेदनशील या चिंतित, एक्सेसिव सेंसिटिव, एंशियस और obsessive. Option B is nepotism. Nepotism का मतलब हो जाएगा undue favour shown to one's own relatives, मतलब भाई भतीजावाद। Option C is neogamist. Neogamist का मतलब हो जाएगा नवविवाहित। And option D is non entity, मतलब अस्तित्व विहीन, a person of no importance, ऐसा पर्सन जिसकी कोई वैल्यू ना हो, जिसका कोई महत्व ना हो, उसे बोलेंगे नॉन एंटिटी। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए। और ये जो हमारा क्वेश्चन है one who is recently married, मतलब नवविवाहित, जिसकी हाल ही में शादी हुई हो, उससे हम बोलेंगे ऑप्शन सी नियोगैमिस्ट। होप आपको सभी वर्ड्स क्लियर है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए कि इनके क्या वन वर्ड सब्सटीट्यूशन हो जाएंगे। आई होप आप सभी को ये सारे ही वर्ड्स क्लियर होंगे, और अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके भी देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.